जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 मार्च और 19 मार्च के धनु राशि फल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या परिवर्तन होगा और उसका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, यानी आपका करियर कैसा होगा, आपकी नौकरी कैसी होगी, व्यवसाय कैसा चलेगा, पारिवारिक जीवन कैसा होगा, शिक्षा कैसी होगी, स्वास्थ्य कैसा होगा, सब कुछ जानेंगे विस्तार से। तो सबसे पहले तो आपसे निवेदन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होंगे, क्या योग बनेगा। 18 मार्च की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि और ये दसवीं तिथि सुबह तक रहेगी, उसके बाद एकादशी लगेगी। पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र रहेगा दोपहर एक बजे तक, उसके बाद उत्तराषाढ़ा नक्षत्र लगेगा। इस दिन परिणाम का योग बन रहा है, ये बुधवार का दिन है। सूर्य जो है वो मीन राशि में है और चंद्रमा शाम तक या कहें रात साढ़े सात बजे तक धनु राशि में रहेंगे, उसके बाद मकर राशि में प्रवेश करेंगे। 19 मार्च की बात करते हैं, कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, बहुत ही शुभ दिन है। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र है जो दो पचास तक रहेगा, दो बजकर पचास मिनट तक, उसके बाद श्रवण नक्षत्र लग जाएगा। इस दिन शिव नाम का योग बनेगा, ये गुरुवार का दिन है। सूर्य मीन राशि में है और चंद्रमा मकर राशि में है। तो दोस्तों ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। इसी के आधार पर हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहने वाले हैं। तो एक तो दोस्तों ये एकादशी का दिन है और ये जो एकादशी का दिन है, इस एकादशी को पाप मोचनी एकादशी के नाम से जाना जाता है, जो 19 मार्च को पड़ रही है और ये हमेशा चैत्र मास में आती है। वैसे तो हर महीने में एकादशी दो बार आती है, लेकिन इस एकादशी को पापमोचनी एकादशी कहते हैं, जिस दिन भगवान विष्णु के एक चतुर्भुज रूप की पूजा होती है। ये दिन जो होते हैं ये सिद्ध दिन होते हैं। इन दिनों में आप कुछ उपाय करके, कुछ ऐसे काम करके अपने लिए भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त करने का दिन बना सकते हैं। तो वो हम आपको वीडियो के अंत में बनाएंगे कि आपको इस दिन ऐसा क्या करना है जो आपको भगवान शिव, भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त हो सके। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ये जो दो दिन है ये कैसे रहेंगे। तो देखिए, अगर चंद्रमा की स्थिति की हम बात करें तो चंद्रमा दोनों ही दिनों में आपके दो भावों में रहेंगे, आपके लगन में और आपके दूसरे भाव में, यानी आपका लग्न और आपका धन भाव सक्रिय अवस्था में रहेंगे। तो सबसे पहले हम 18 मार्च की बात कर लेते हैं। चंद्रमा आपकी ही राशि में बैठे हैं, जो आपको एक मजबूत व्यक्तित्व प्रदान कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ आपकी राशि के स्वामी भी हैं। आपके राशि के स्वामी का आपके घर में वर्गोत्तम होकर बैठना बड़ा ही शुभ यहाँ रिजल्ट दे रहा है। तो ये जो दिन होंगे, देखिए वैसे तो दोनों ही दिन आपके लिए बहुत अधिक सफलता वाले होंगे, आपके व्यक्तित्व में एक निखार वाले होंगे। इस समय देखिए आप और खुद को साइकोलॉजिकली मेंटेन रखने पर विश्वास करेंगे। और वैसे बुरा भी नहीं है, अच्छा है, बेहतर होगा चाहे कुछ भी हो, लेकिन जो भी कुछ आपके साथ होगा वो इन दो दिनों में अच्छा ही होगा। 18 मार्च की हम बात कर रहे हैं तो आपका व्यक्तित्व निखरता हुआ नजर आएगा, व्यक्तित्व में निखार आएगा। आप कोशिश करेंगे कि खुद को अच्छा फील कराएं और इसमें आप कामयाब भी होंगे। आपको बड़ी पॉजिटिव फीलिंग आएगी और इस समय आपको किसी पारिवारिक न्योते पर भी जाना पड़ सकता है, तो ज़रूर कोशिश करें कि उसमें शरीक हो पाएँ। आपके अपने परिवार के साथ रिश्ते भी अच्छे बनेंगे और आप बाहर आना जाना भी होगा, आपको खुद भी काफ़ी अच्छा फील होगा। तो जाना बिल्कुल ना भूलें, ज़रूर जाएं आप। और देखिए, अगर आपके पास बैंक बैलेंस है तो आप उस पर नज़र ज़रूर डालें, क्योंकि इस समय आप किसी प्रॉपर्टी को लेकर किसी मसले में इन्वॉल्व हो सकते हैं। और आप जो मेहनत कर रहे हैं अगर किसी प्रॉपर्टी में निवेश करने की या कुछ ढूँढने ढांढने की, तो आपकी वो जो मेहनत है वो इस समय आपको रंग लाती हुई दिखाई देगी। इस समय देखिए आपको कोई कर्क और मीन राशि का व्यक्ति लाभ की प्राप्ति करा सकता है। इस समय आपके लिए ये बड़ा शुभ योग है। रुपए पैसों के मामले में स्थितियां बहुत बेहतर बनती हुई दिखाई दे रही हैं, अच्छी स्थितियां रहेंगी और कई क्षेत्रों से लाभ की प्राप्ति होगी। तो आपका देखिए सबसे बड़ी चीज़ तो जो 18 मार्च का दिन है, व्यक्तित्व को निखारेगा, मजबूत होंगे। और अगर 19 मार्च की बात करें तो धन भाव में चंद्रमा होंगे। हालांकि यहाँ शनि भी हैं जो कि पीड़ित कर रहे हैं चंद्रमा को, दोनों का दोष बना हुआ है, लेकिन फिर भी यहाँ चंद्रमा की स्थिति मजबूत होगी, धन भाव में है तो धन तो आएगा ही आएगा। मेहनत जो कर रहे हैं उसका लाभ तो मिलेगा ही मिलेगा। कुछ नई जिम्मेदारी भी सौंपी जा सकती है। आपकी मेहनत और आपकी लगन आपको सफलता के द्वार पर लेकर जाएगी। नई दिशा में आप काम करेंगे, नई योजनाओं पर काम करेंगे और ये समय आपको ऊर्जावान भी बनाएगा। अगर आप किसी कला जगत से जुड़े हुए हैं तो वहाँ आपको प्रसिद्धि मिल सकती है और किसी ऐसे व्यक्ति से मेलजोल हो सकता है जो बहुत प्रसिद्ध हो और आपको वो दिलो जान से प्यारा हो। ऐसी स्थितियां आपके लिए निर्मित हो रही हैं जो कि बहुत ही शुभ हैं। तो ये दोनों ही दिन देखिए आपके लिए बहुत बेहतरीन कामयाबी वाले दिन रहने वाले हैं। दोनों दिन में से कोई सा दिन भी अशुभ नहीं है। इस समय अवधि में आप जो भी काम करेंगे उनसे आपको यश प्राप्त होगा। जो आप निर्णय लेंगे उन निर्णयों से आप आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। नौकरी करते हैं तो वहाँ पदोन्नति हो सकती है, मान सम्मान में वृद्धि हो सकती है और कुछ खरीदारी भी हो सकती है। विद्यार्थियों की अगर बात की जाए तो विद्यार्थियों को अपने शैक्षणिक मामलों में सफलता मिलेगी। और अगर देखिए आपका रिजल्ट इन दिनों में मिलने वाला है तो बहुत अच्छा है, रिजल्ट आपके फेवर में रहेगा, आपको बड़ी अच्छी खबर सुनने को मिलेगी।
इस समय आप अपने किसी मित्र से मुलाकात हो सकती है, उससे मिलकर आप काफ़ी अपनी खुशी का इजहार कर सकते हैं। और देखिए यहाँ थोड़ी सी आ, श, किसी शत्रु की कूटनीति का शिकार हो सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ शनि भी बैठे हुए हैं चंद्रमा के साथ, तो शत्रुओं से थोड़ी सी सावधानी रहनी होगी। कोई व्यक्ति आपको किसी चीज़ के लिए भड़का सकता है, उससे सावधान रहना होगा। अगर आपके स्वास्थ्य की बात की जाए तो देखिए स्वास्थ्य के प्रति थोड़ी सी सावधानी ज़रूर रखनी होगी, क्योंकि दोनों ही दिन एक तो केतु और शनि दोनों का ही जो प्रभाव है वो आपके स्वास्थ्य पर ज़रूर देखने को मिल सकता है। तो खास तौर से नेत्र संबंधी कुछ परेशानी हो सकती है, तो उस चीज़ से आपको ध्यान रखना होगा। बाकी आप के स्वास्थ्य के लिए ऐसी कोई परेशानी नहीं है, बस अपने नेत्र संबंधी बातों का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन की। तो पारिवारिक जीवन के रूप में देखा जाए तो पारिवारिक स्थिति अच्छी रहेगी। आप अपने सहयोगियों के साथ, अपने परिवार के साथ अच्छा समय बिताएंगे। प्रेम संबंध में कोई महत्वपूर्ण निर्णय अगर लेना चाह रहे हैं तो उसे अभी टाल दें, बेहतर होगा। लव लाइफ में लापरवाही ना बरतें, क्योंकि इस समय आपको ऐसा प्रतीत हो सकता है कि आपको जितनी तवज्जो मिलनी चाहिए उतनी नहीं प्राप्त हो रही है। तो हालांकि ये आपके मन का वहम भी हो सकता है, लेकिन फिर भी थोड़ी सी सावधानी रखनी ज़रूरी होगी। और जो दाम्पत्य जीवन है वो अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में मेल मिलाप अच्छा होगा, बढ़िया रहेगा। विद्यार्थियों के लिए भी ये जो समय है ये काफ़ी अनुकूल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो देखिए दोनों ही दिन आपके लिए शानदार रहने वाले हैं, कोई ऐसी परेशानी की बात नहीं दिखाई दे रही है। अब हम एकादशी तिथि 19 मार्च की एकादशी के बारे में बात करते हैं, क्योंकि ये जो एकादशी है बहुत ही महत्वपूर्ण है। पाप मोचनी एकादशी है, जैसा कि नाम से प्रतीत होता है, सभी पापों को नष्ट करने वाली एकादशी। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार तो ऐसा कहा जाता है कि इस दिन अगर व्यक्ति व्रत रख ले तो सभी प्रकार के कष्ट भी दूर होते हैं, रोग भी दूर होते हैं, पाप भी दूर होते हैं और इस दिन बड़े से बड़े यज्ञ के समान फल की प्राप्ति होती है, यानी एक हज़ार गायों के दान का फल मिलता है। अगर इस दिन आप कुछ काम कर लें, भगवान विष्णु को प्रसन्न कर लें, तो निश्चित तौर से भगवान विष्णु की कृपा के पात्र आप बन सकते हैं। अगर आप इस दिन व्रत रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप व्रत नहीं रखते हैं तब भी, क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु के चतुर्भुज रूप की पूजा की जाती है। एक तो व्रत करने वालों को इस दिन सात्विक भोजन करना चाहिए। हालांकि प्रत्येक व्यक्ति को एकादशी के दिन सात्विक भोजन ही करना चाहिए और अपने मन से भोग विलास की भावना को त्यागना चाहिए और भगवान विष्णु का स्मरण करना चाहिए। तो एकादशी के दिन सूर्योदय काल में आपको स्नान करके व्रत का संकल्प लेना है। अगर व्रत नहीं करते हैं तो स्नान आदि करने के बाद आप भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा अर्चना करें और भगवान के समक्ष बैठकर या तो भगवत कथा का पाठ करें या सुनें, या पाप मोचनी एकादशी व्रत की जो कथा होती है उसको आप सुन सकते हैं या आप उसको पाठ कर सकते हैं। और इस दिन ध्यान रहे, झूठ ना बोलें, अप्रिय वचन ना बोलें, प्रभु का स्मरण करें। पूरे दिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते रहें। भगवान विष्णु की कृपा आपके ऊपर निश्चित तौर से बरसेगी और आप कामयाब भी होंगे, पापों से भी मुक्त होंगे और रोग, अगर किसी रोग से परेशान है तो वो रोग भी आपका दूर होगा। तो इस दिन भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए आप इतना तो कर ही सकते हैं। तो दोस्तों, इन दो दिनों को अच्छे से बिताएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।